Hello and welcome back to another video of carnivore diet challenge 30 days. तो इस वीडियो में मैं आपको समरी बताऊंगा डे 15, 16 और 17 की। तो हर दिन की तरह की सुबह की शुरुआत हुई पाँच बजे अलार्म बंद करने से, पंद्रहवें दिन की बात कर रहा हूँ मैं। और फिर वही पाँच से साढ़े पाँच, साढ़े पाँच से छः, फिर योगा शुरू किया। और ये पाँच से छः के बीच में फ़ोन चलते चलते एक घंटा कब हो जाता है पता नहीं चलता है। रोज़ मैं सोचता हूँ कि डिसिप्लिन के साथ पाँच बजे उठ के पहले आई रूटीन अपना फॉलो करूँगा, फिर योगा करूँगा, लेकिन नहीं, आलस ऐसी चीज़ है, मुझे लगता है कि मुझे एक दिन बहुत रिग्रेट करवाएगी। तो बज गया छः, छः बजे योगा किया फिर अपना, और वही छः से सात फिर मदर को एक्सरसाइज करवाई उनकी। हाँ, वो भी एक्सरसाइज करती है एकदम प्रॉपर, देखा push pull leg proper bro split, कभी कभार वो भी करती हैं। अब आती है बारी, फिर मैं चला गया अपना ट्रेनिंग सेशंस करवाने और वहाँ से लौट के आया, फिर जिम गया। जिम से आने के बाद मैंने अराउंड टेन होल एग्स कंज्यूम किए और 350 ग्राम्स ऑफ चिकन, क्योंकि उसके पास उतना ही था जिस बुचर से मैं लेता हूँ। और हाँ, फैट नहीं लिया था उस दिन, घी के फॉर्म में या कुछ ज़्यादा फैट था नहीं डाइट में। बट इंटरेस्टिंग बात ये थी कि उस दिन मुझे जाना था पार्टी में, बट यहाँ एक ट्विस्ट था कि वो पार्टी मेरे दोस्त की थी जो कि वेजिटेरियन पार्टी थी, उसकी शादी थी एक्चुअली। और हम निकलने वाले थे पांच दोस्त, तीन बजे निकले लखनऊ से। उससे पहले हम ये कंज्यूम कर लिए थे मैंने टेन होल एग्स और three fifty grams of chicken. Okay, बस ये तीन बजे निकले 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 निकले। उस दिन ट्यूसडे था थैंकफुली, और अभी इस थैंकफुली को बहुत इंटरेस्टिंग वे में आपको मैं बताऊंगा इसकी थैंकफुली कैसे मेरे लिए वो हो गया, मुझ पे ही उल्टा भारी पड़ गया। वहाँ से हम तीन बजे पहुँचे और बस्ती जाना था हमें, दो सौ बीस किलोमीटर था, आराम से दो तीन घंटे में पहुँच जाते। बट जब साथ में चार दोस्त और हों और नशेड़ी हों तो आपका तीन चार घंटे का सफ़र सात आठ घंटे में कब बदल जाएगा ये आपको भी नहीं पता चलेगा और गुस्सा बहुत आएगी। खैर मैंने अपने गुस्से को कंट्रोल किया और कॉपरेट किया क्योंकि मेरी वजह से उनकी पार्टी ना ख़राब हो। बट ठीक है, चलता है, कभी कभार तो मिलते हैं, साल दो साल में एक बार, तो इतना चलता है। लेकिन फिर हुआ यूं कि वो रास्ते में स्नैक्स वो लोग ऑर्डर कर रहे थे, तो मेरे को उन्हें लगा कि मैं भी खाऊंगा, बट मैंने वहाँ पे एक्सक्यूज़ ये दिया कि मेरा आज फास्ट है ट्यूसडे का, और मैं फास्ट ऐसा रखता हूँ कि मैं उस दिन कुछ नहीं खाता हूँ। ठीक है, थोड़ा कोऑपरेट किया लोगों ने, कुछ कह रहे हैं कि जूस खा लो, कोई कह रहा है केला खा लो, कोई कह रहा है कि ये खा लो वो खा लो, वहाँ जाके फ्रूट्स खा लेना। मैंने कहा मेरे को नहीं खाना है तो नहीं खाना है। अब मुझे ये लग रहा था कि हम आराम से अगर ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा सात आठ बजे पहुंच जाएंगे। दो सौ बीस किलोमीटर हाईवे पे, एक्सप्रेस वे पे पता नहीं चलता है अगर आप गाड़ी से जा रहे हैं।
फिर पहुँचते पहुँचते हम लोग को बज गया एक, वहाँ उतर रहा था टेंट। अब एक बजे यानी कि आठवां तारीख लग गई, आठवीं तारीख लग गई, सात तारीख को शादी थी दोस्त की, आठवीं तारीख लग गई वहाँ पे। अब जब टेंट उतर रहा था तो अब कोई भी देखेगा भाई सात तारीख को मेरी शादी थी, तुम लोग आठ तारीख को आ रहे हो। बहुत गरियाया उसने और फिर हम बेशर्मों की तरह डांस किए थोड़ा बहुत और फोटो वगैरह खिंचाई और फिर सबके साथ मिल के मुझे अपना Carnivore DIET तोड़ना पड़ा। ये मेरे लिए सबसे रिग्रेट वाला फेस था, क्योंकि सेवनटीन्थ डे को मेरा प्लान था कि हम लोग आठ नौ बजे जाएंगे, दस ग्यारह बजे निकल आएंगे वापस। फिर अगले दिन मैं उन लोगों को बता रहा था कि नहा धो के ही खाता हूँ मैं खाना, लेकिन जब ग्यारह बज गया, फिर बारह बज गया, फिर एक बज गया, और एक बजे हम लोग पहुंचे तो डेढ़ बजे खाना शुरू किए। खाने में क्या खाया था मैंने, मैं तो आपको सच सच बताऊंगा बिल्कुल ऑनेस्ट होके। मैंने खाया था मटर पनीर और उसमें दो नान थी और चावल भी थे, यस, और दाल भी थी। ये मुझे ज़बरदस्ती खाना पड़ा। क्यों? क्योंकि जो लड़की वाले थे और उनके फैमिली वाले, मतलब हम लोग लड़कों के लड़के वालों की तरफ से इकलौते दोस्त थे, मतलब जो पांच लोग हम पहुंचे थे, तो हम लोग को कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल वो फील करा रहे थे। तो फ़ोन आ रहा है, एक मिनट है। तो हम लोग को कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल फील करवा रहे थे वो, और बुरा ना लगे किसी को इसलिए बैठा के खिलाना। तो मेरे ना चाहते हुए भी मेरे लिए प्लेट लग गई, उसमें खाना आ गया। अब वहाँ पे फिर मैं अगर ये एक्सक्यूज़ देता कि मेरा फास्ट था, तो वो फास्ट तो वो ट्यूसडे वाले दिन चल जाता, लेकिन वेडनेसडे को नहीं चलता ना। वहाँ पे मुझे फिर खाना पड़ा ये, और खाना पड़ा, फिर मैंने खाया उसको, फिर ये हो गया। तो हम लोग वहाँ से निकल आए थे, एक बजे डेढ़ बजे खाना खाया, करीब दो ढाई बजे निकल आए थे। फिर तीन चार बजे ऐसे हुआ, तो फिर चलने लगे पाँच बजे, पाँच बजे सुबह चलना शुरू किए। और एक दोस्त को रास्ते में ड्रॉप करना था, तो मैंने उससे बोला था, मतलब इन लोग के नशे के चक्कर में इन लोग को सुबह हैंगओवर हो रहा था, तो कोई कह रहा था नींबू पानी पीना है नमक डाल के। तो एक दोस्त का घर रास्ते में था, उसको हमने वहाँ छोड़ा और उससे सब लोगों ने कहा था कि नींबू पानी ले आओ, और वो शरबत बना के ले आया। मुझसे बोला कि नमक है इसमें, बट ये मेरे साथ स्कैम था। ये सोलहवें दिन की बात है, सुबह की, करीब आठ नौ बजे के, सोलहवें दिन सुबह की, हाँ वो था, बोला कि अरे नमक है, नींबू नमक है। मैं, मैंने कहा चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नमक ही तो है। बट वो था शक्कर, और ऐसा शरबत बनाया था कि दो ग्लास पिया मैं, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। फिर दो ग्लास पिया, हाँ पिया पिया, फिर आया घर उस दिन, ठीक है, घर आया और मैंने वर्कआउट किया करीब ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे से वर्कआउट करना शुरू किया, एक डेढ़ घंटा वर्कआउट किया, फिर आ गया वापस घर। फिर आके सो गया उस दिन। कुछ खाया था कि नहीं खाया था याद नहीं आ रहा। वो डे सिक्सटीन को हाँ खाया, नहीं कुछ नहीं खाया उस दिन, कुछ नहीं खाया। फिर अगले दिन सेवनटीन्थ डे को करीब फास्ट मेरा ब्रेक हुआ। हाँ सेवनटीन्थ डे को मेरा फास्ट ब्रेक हुआ करीब बारह बारह बजे। तो ये रहा था, एक दिन का मैंने कंप्लीट फास्ट किया और हर दिन मैंने कीटोन स्ट्रिप से टेस्टिंग करी। तो सोलहवें दिन तो भाई इसमें ब्लड ग्लूकोज और कीटोन में कुछ फ़र्क ही नहीं नज़र आ रहा था, लग रहा कीटोन नहीं बनना है बॉडी में। बट फास्टिंग के बाद अगले दिन यानी कि कल किया तो बन रहे थे, थोड़े बहुत थे, बहुत लाइट। आज किया, आज एटीन्थ डे है ऑफिशियली, तो आज मतलब थोड़ा सा और डार्कर साइड में था कीटोन्स स्ट्रिप पे। तो ये था भाई, और इसके लिए मैं बहुत रिग्रेट भी फील कर रहा हूँ। लेकिन मैंने एक दिन का कंप्लीट फास्ट किया, थर्टी या forty two, forty, forty hours के करीब मैंने फास्ट किया है उस कार्ब को कंज्यूम करने के बाद। तो ये था भाई अपडेट सोलह सत्रह का, पंद्रह सोलह सत्रह का। और इन बीच मैंने एक्सरसाइज करी है दो दिन, तीनों दिन करी है, तीनों दिन वर्कआउट किया, एक दिन योगा किया है बस। और हेल्थ के टर्म्स में जब चालीस चालीस घंटे का करीब फास्ट हो गया था तो मुझे लग रहा था कमज़ोरी लग रही थी, तो भी मैंने वर्कआउट किया। फास्टेड स्टेट में ही किया था कल तो, और थोड़ा एनर्जी लो फील हो रही थी, स्ट्रेंथ भी कम थी। फिर आया वहाँ से, खाया पिया, फिर वही रोज़ की नौटंकी जो करता हूँ वो करी। और हाँ, एक अपडेट इसमें ये था कि यार मैं सोच रहा हूँ कि मैं अपना टूथपेस्ट चेंज कर दूँ, क्योंकि वो टूथपेस्ट भी स्वीटर साइड में होता है, उसका कुछ अल्टरनेटिव ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि नीम के दतून तो मिल जाएंगे और ठीक भी है वो, बट अगर नहीं, वैसे ज़्यादातर CarnivoreCommunity में लोग खाली टूथब्रश यूज़ करते हैं to clean their teeth, and their teeth are very healthy as well. तो वो देखूंगा क्या होता है, उसके पीछे की साइंस एक बार अच्छे से समझूंगा, लोगों के पर्सपेक्टिव लूँगा काफ़ी, फिर अपना देखूंगा कैसे टूथपेस्ट को रिप्लेस करना है नीम के दतून से या खाली टूथब्रश से। उसके लिए थोड़ा सॉफ्टर टूथब्रश भी परचेज करना पड़ेगा, क्योंकि ये सब तो भाई ये करके हम लोग करते हैं तो इधर उधर बाल हो जाते हैं, थोड़ा अच्छा टूथब्रश भी लेना पड़ेगा अगर हम, वो देखा जाएगा। तो ये था भाई अपडेट। और, और क्या बचा इसमें, हाँ एनर्जी लेवल्स भाई, कार्ब कंज्यूम करने के बाद अगले दिन मतलब ऐसा बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत मतलब इन्फ्लेमेशन जहाँ टेंडन में थी सोरनेस थोड़ी सी मतलब बढ़ गई थी। बहुत ज़्यादा मैं झूठ नहीं बोलूँगा यहाँ पे कि अरे इतना हो गया वो हो गया, ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत तो इफेक्ट आया था। और स्लीपी बहुत फील हो रहा था, नो डाउट। वैसे भी मेरे को स्लीपिंग कोई इशू नहीं है, मैं नहीं चाहता हूँ कि स्लीप में मतलब कोई वो हो इंटरप्शन, लेकिन कार्ब्स खाने के बाद मुझे मतलब लेथार्जिक लग रहा था। लेकिन वर्कआउट अच्छा हुआ था, नो डाउट, फास्टेड स्टेट में वर्कआउट तो अच्छा हुआ था। बाकी यार अब देखते हैं, आज ऑफिशियली एटीन्थ डे है। ये भाई तीन दिन की कहानी मैं आपको सुनाना चाह रहा था, बहुत अंदर से वो था, तो अब निकल गए मन से। अब आप लोग देख लेना, जैसा आपको सही लगे कमेंट करना, अगर अच्छा लगे तो भी, नहीं अच्छा लगे तो भी। और till then take care and keep lifting heavy weights. Thank you for watching, bye bye.